एक tennis player का अपने brother-in-law की फियांसे के साथ ही affair हो जाता है एक twist की वज़े से बहुत सारी complication हो जाती है Hello friends, आज मैं आपको match point या एक Hollywood movie explain करने वाला हूँ अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो please like और comment जरूर कर दीजे बेना किसी दरीके explanation स्टार्ट करते है movie start होते ही हमारा main character जिसका नामे Chris यह हमसे बात करता है वो कहता है इस world में lucky होना बहुत important है लोग जादा luck पर believe नहीं करते क्यों क्यों डरते है match के बीच में एक point आता है जब ball net से ठक राता है उस वक एक तो आगे जा सकता है और आप जीच जाते हो या पीछे आ सकता है और आप हार जाते हो यह सारी चीजे लग पर depend करती है अब इसके बाद हमारी आगे की story स्टार्ट होती है Chris actual में बहुत ही successful tennis player था उसे अलग-अलग जगा पर टूर के लिए जाना पड़ता था very life उसे अच्छी नहीं लगी वो decide करता है कि अब वो tennis instructor बनेगा London में आकर उसे जॉब मिल गया एक दिन उसे बहुती rich student मिला इसका नाम है Tom Tom और Chris में friendship हुई एक दिन जब बात कर रहे थे तो Tom कहता है मुझे ओपेरा देखना बहुत अच्छा लगता है पर उसके साथ कोई आए ऐसा कोई भी नहीं Chris ने गा कि मुझे भी ओपेरा अच्छा लगता है इस बात पर इन दोनों की bonding हुई और एक ओपेरा देखने के लिए उसने Chris को invite कर लिया ये दोनों जब वहाँ पर पहुँझे तो Tom की पूरी फैमिली वहाँ थी उसकी मदर फादर और उसकी एक सिस्टर सिस्टर का नाम है क्लोई क्लोई को Chris फर्स टाइम देखते हुए बहुत ही अच्छा लगा अगली दिन जब Tom और Chris फोन पर बात कर रहे थे तो Tom गहता है मेरी सिस्टर को तुम अच्छे लगे उसने विकेंड पर तुम्हें पैरेंट से मिलने के लिए बुलाया हुआ है क्रीस भी फिर चला किया तॉम और Chris टेनिस खेल रहे थे तो क्लोई भी इंटरस्टेड हो कि क्रीस उसे खेलना सिखाता है इन्होंने बहुत सारी बाती की और एक दूसरे को जानने लग गए क्लोई को पता चला कि क्रीस बहुत ही फूर फैमिली से आता था उसने महनत करकर टेनिस में प्रोफेशनल प्लेयर बन गया क्लोई को यह सब बाते बहुत अच्छी लगती है उसने फिर उसे एक आर्ट एक्जिबिशन देखने के लिए बुलाया घर में क्रीस नोला को नोटिस करता है नोला उसे बहुत ही अट्रेक्टिव लगी टेबल टेनिस में नोला को कोई भी हरा नहीं रहा था क्रीस उसके साथ खेलता है उसे हरा देता है नोला भी उसके साथ flirt करने लगे कहती है तुम्हारा गेम बहुत ही aggressive है क्रिस कहता है क्या कभी तुम्हें किसे ने कहा है तुम्हारी leaves बहुत ही sensual है यही बाते जल रही थी तब यहाँ पर टॉम पहुचा टॉम नोला को क्रिस से introduce करवाता है कहता है कि मेरी fiance है नोला actual में एक struggling actress थी टॉम्हारी मदर को नोला का प्रोफिशन अच्छा नहीं लगता पर टॉम नोला से बहुत प्यार करता है आज केल क्रिस के पास बहुत सारा time होता है क्योंकि उसके पास ज़्यादा students नहीं क्लोई को बात बहुत अच्छी लगती है पर उख क्रिस को help करना चाहती थी इसलिए अपने father से उसने बात की अगर उनके company में कोई position हो तो क्रिस ये ले सकता है फादर ने भी हागा तो क्लोई इसके लिए बहुत excited थी क्रिस को ज़रा awkward लगा उसने गहाँ मुझे business के बारे में कुछ भी पता नहीं मैं शायद सही से कर नहीं पाऊंगा क्लोई कहती है सिर्फ तुम जा कर देखो स्लोली स्लोली सारा office तुम run करोगे आज जात क्रिस और क्लोई इन नोला और टॉम के साथ डिनर कर रहे थे क्रिस नोला के बारे में और भी जानना चाहता था उसके movies के बारे में उसने उसे पूछा नोला गहती है मुझे सिर्फ एक ही commercial मिला था उसके बाद उसे जादो chance नहीं मिलता आज कल वो सोच रही है उसे acting का career छोड़ देना चाहिए इसके बाद हम देखते हैं क्रिस ने कलोई के फादर की हागा जॉब ले लिया है एक दिन ये दुनों हैंगाउट कर रहे थे क्रिस ने कलोई को सौंस की सीडी दी इनका प्लान था कि इसे सुनेंगे घर पर ही डिनर करेंगे एक beautiful सी evenings paint करने वाले थे कलोई कहती है आज राद नोला और टॉम ने हमें डिनर के लिए बुलाय हुआ था उसने उसे मना कर दिया है ये बात सुनकर क्रिस कलोई से कहता है हमारी night कभी भी हो सकती है हमें उनके साथ डिनर के लिए जाना चाहिए क्रिस कलेरली नोला में सबसे जादा interested था ये डिनर के लिए गए पर आज राद नोला इनके साथ नहीं गई उसका audition था तो इसके लिए नर्वस थी अगली दिन स्टीट से गुजरते हुए क्रिस नोला से मिला वो बहुत ही tension में थी अब उसका audition है और वो डर रही है क्रिस ने फिर उसे सहरा दिया जहाब आर audition था वो आपर उसके साथ गया ये audition नोला का सही नहीं जाता उसे calm down होने के लिए एक drink की ज़रुएत थी तो दोनों drink करने के लिए एक जगा पर आये इन दोनों की बातों से हैं पता चलता है कि नोला के फादर बच्पन में उसे छोड़ कर चले गए थे उसे life में successful होना है इसलिए actress बनना उसका dream था क्रिस नोला को उसके और टॉम के relationship के बारे में पुछता है नोला कहती है हम दोनों एक party में मिले थे टॉम को में बहुत अच्छी लगी तो हमेशन मुझे gift भेशता था मुझे उसने बहुत सारा attention दिया तुरंद फिर propose कर दिया नोला frustrated थी टॉम की मदर को नोला अच्छी नहीं लगती तो नोला को बहुत बुरा लगता है क्रीस ने कहा कि शायद उसे में भी अच्छा नहीं लगता नोला गहती कि ऐसा कुछ भी नहीं वो तो तुम्हारी और क्लोई की शादी हो इसके लिए ready हो रहे है एक्च्छल में क्लोई का एक बहुत ही घटया boyfriend था उसके comparison में तुम बहुत अच्छे हो बस अब इसके बाद कुछ गड़बर्ड मत करना क्रीस पूछता है कि कैसे है नोला ने कहा मेरे साथ affair करकर इसके बाद weekend के लिए इस सारे टॉम की family के साथ थै यही बर टॉम की मदर और नोला की बीज में जगड़ा हो जाता है नोला एक्ट्रेस है और इसी बाद पर यह जगड़ा था इस जगड़े के बाद नोला बहुत ही ज़ादा डिस्टरब हो गई बाहर बारीश चल रही थी वैसे वो घर से बाहर निकल जाती है क्रीस ने सब देखा उसके पीछे वा आता है वो उसके पास आ गया नोला कहती है कि अच्छा एड़ा नहीं हम कुछ भी गलत कर सकते है इन्होंने फिर किस कर लिया यही पर इंटिमेट हो जाते है इस दिन के बाद नोला क्रीस को इग्नोर कर रही थी एक दिन बहले में क्रीस नोला से बात करता है नोला ने कहा हम दोनों किसी और के साथ इन्वाल्ट है जो भी हुआ वो सिर्व एक गलती थी इसके बाद क्रीस ने डारेक्ली क्लोई के साथ शादी कर ली एक ब्यूटिफुल सा घर देखने के लिए आये हुए थे क्रीस कहता है कि शायद हम इसे अफोर्ड नहीं कर सकते क्लोई कहती है मेरे फादर हमें हेल्प करेंगे इसके बाद थोड़े दिन गुजर गए क्रीस और टॉम जब टेनिस खेल रहे थे तब क्रीस को बता चला कि टॉम ने नोला को छोड़ दिया कि उसकी मदर की वज़े से था उसकी मदर चाहती है कि उसकी एक दूर की कजन है उसके साथ ही उसके शादी हो क्रीस ने फिर नोला को कॉंटेक करने की कोशिश की पर उसे कहीं भी नहीं मिली आज कल क्रीस और क्लोई ये प्रेगनन्ट होने की कोशिश कर रहे थे एक्चुल में Chloe को जल्दी से जल्दी प्रेगनन्ट होकर अपनी फैमिली स्टार्ट करनी थी Chris को ये सही नहीं लगता पर Chloe के लिए उमान जाता है इसके बाद Tom और उसे एक कजन की शादी हुई एक दिन Chloe अपने फ्रेंड के साथ एक आर्ट गैलरी में आई हुई थी Chris को ऑफिस में याद आया कि उसे Chloe से मिलना था जब वो आर्ट गैलरी में जा रहा था तभी वो नोला से मिला नोला थोड़े दिन के लिए इस टाउन से चली गई थी पर अब वो वापस आ चुकी है Chris उसे पुछता है तुम कहा रहती हो क्या हम मिल सकते है नोला ने कहा कि तुम्हारी शादी हो चुकी है यह सब बातों का पॉइंट क्या है तब यहाँ पर Chloe आ गई Chloe नोला से हो कैसी है इसके बारे में पुछती है पर उसे बात करना ज़रा उक्वर्ट था इसी वज़े से यहाँ से हो चली गई क्रिस नोला से कहता है प्लीज मुझे तुम्हारा नंबर बता तो नोला भी सोच रही थी पर उसने बता दिया इसके बाद एक दिन यह दोनों डारेक्ली इंटिमेट हो गए हमेशा क्रिस नोला के घर पर आता था नोला की नेवर एक ओल्ड हुमन थी उसे भी वो जानने लग गया था एक दिन जब क्रिस और क्लोई यह टॉम के साथ डिनर कर रहे थे तब एक क्रिस का फ्रेंड उसे मिलता है उसने का एक स्ट्रीट पर मैंने तुमें चलते हुए देखा था मैं तुमें आवाज लगा रहा था यह जो स्ट्रीट थी यह नोला के घर के पास ही है क्रिस फिर गहता है क्यों मैं नहीं था तुम्हें कुछ गलत फहमी हुई पर उसका फ्रेंड बहुत ही फर्म था क्लोई इस बात को जादा सीरीशली लेती नहीं इस वज़ए से क्रिस को कोई भी प्रॉलिम नहीं आया अब बहुत सारे दीन हो जोके और नोला और क्रिस अब भी मिल रहे थे क्रिस ने नोला से कहा था क्यों अपने marriage में खुश नहीं वो Chloe को छोड़ देगा पर अब तक उसने नहीं छोड़ा Chloe को इनके बार में पता भी नहीं तो Nola Chris पर बहुत ही चीट गई थी Chris कहता है मैं जल से जल बता दूँगा वो फिर तीन दिनों के लिए पूरी फैमिली के साथ एक विकेंड पर गया यही पर Nola का उसे कॉल आता है वो बहुत ही डिस्टाव थी वो चाती थी Chris अभी के अभी उसे मिले यहाँ पर Chris ने काम का बहाना बनाने की कोशिश की पर Chloe मांगती नहीं Chris को यही रुखने पढ़ने वाला था राद में Nola ने फिर से Chris को कॉल किया वो घहती है कि मैं परेगनन्ट हूँ उसे उसकी जरूरत है Chris फिर अगले दिन उसे मिल लेता है यह केरफूल नहीं थे इसी वज़े से वो परेगनन्ट हुई Nola ने उसे समझाया कि हमारे लिए और एक चांस है तुम Chloe को डिवास देतो और हम दोनों हमारी निव लाइफ स्टार्ट करेंगे इसके बाद Chris बहुती टेंशन में आ गया यह बात Chloe नोटिस कर दिया उसे लगा क्यो परेगनन नहीं हो सकती शायद इसी वज़े से Chris इस तरीके से बिहेव कर रहा है Chris उसे कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं उसने उसे गले लगा लिया अपने एक सीन में Chris अपने एक फ्रेंड के साथ बात कर रहा था जो भी उसके लाइफ में चल रहा है इस सब कुछ उसने उसे बता दिया वो कहता है नोला के साथ उसकी जो भी मैरेज है इसे वो इस तरीके से छोड़ नहीं सकता उसके पास एक बड़ा जॉब है उसके जॉब पर उसे बड़ा सा प्रमोशन मिला है स्टैंडर्ड ओफ लिविन उसका बहुत जादा बढ़ चुका है इस सारी चीज़े वो छोड़ नहीं सकता एक तरब नोला है जिसों बहुत एट्रेक्टेट है अब क्रीस ने नोला को अवाइड करने के लिए का कि एक मन के लिए हम सारी फैमिली वैकेशन पर जा रहे है हम जब वापस आएंगे तो मैं क्लोई को सब कुछ चीज़े बता दूँगा पर अल्रेडी एक वैकेशन कैंसल हो चुका था एक दिन जब क्लोई के फादरी ने मिलने के लिए आये हुए थे तो क्रीस को एक बड़ा सा प्रोमोशन दे दिया जाता है नोला ने क्रीस को कॉल करने का बहुत ट्राय किया पर वो इग्नोर कर रहा था एक दिन वो चेक करने के लिए क्रीस के आफिस के बहार आ गई क्रीस को बहार आता देख वो बहुत ज़ादा गुस्सा हो जाती है इन दोनों में बहुत बड़ी फाइट हुई क्रीस कहता है कि हम जल्दी आ गए थे आज मैं तुम्हें कॉल करनी वाला था नोला कहती है अगर तुम तुम्हारी वाइब से बात नहीं कर सकते तुम मैं ही उसे सब कुछ बता दूंगी अब क्रीस बहुत ही बड़े ट्रबल में था राद में भी उसे नीन नहीं आती उसके फादर इनला हमेशा हंटिंग करते तो बहुत सारी गन उनके बास पड़ी हुई थी एक दिन क्रीस जाकर ये गन चोरी कर लेता है राद में जब क्लोई और क्रीस एक साथ थे तो क्लोई की एक चीज़ क्रीस के बैग में थी उसने बैग खोली पर क्रीस जल्दी से उसे बैग ले लेता है उसमें गन थी तो कहता है कल हम दोनों एक प्लेट देखने के लिए चलते है Chloe फिर excited हो की अगली दिन Chris ने नोला को call लगया कहा कि मैंने Chloe को सब कुछ बात बता दी है शाम 7 बजे तुम्हारे घर पर हम मिलते है अगली दिन फिर Chris एक घंटे पहले नोला के घर पर पहुझ गया नोला की ने बर एक ओल्ड उमन उसका टोरो नौक करता है उसने का क्या हमारी केबल चल नहीं रही मैं देखना चाहता हूँ क्या आपकी चल रही है घर में आने के बाद Chris ने गन को रेडी किया इस ओल्ड लेडी को मार डालता है घर की सारी चीज़े तहस्नेश करती इस ओल्ड उमन की जेलरी उसने ले ली ताकि पुलिस को लगे कि कोई यहाँ चोरी करने के लिए आया हुआ था उसने ओल्ड उमन को मार डाला Chris घर में ही था तब ही ओल्ड उमन से मिलने के लिए एक आदमी आता है Chris डोर नहीं खोलता वो थोड़ी दिर में वहाँ से ओचला गया साथ बजने पर नोला घर पर आई वो लिप्ट से उतरी तब ही Chris उसे शूट कर देता है वो बहुत दी डर गया था पर वैसे ही क्लोई के साथ प्ले दिखने के लिए आ गया क्राइम से इनवर पुलिस बोचे उन्हें लगा कि रॉबरी थी अगली दिन निउस्पेपर में क्लोई को इसके बार में पता जलता है सारी फैमिली को नोला के लिए बहुत बुरा लगा था क्रिस फिर एक दिन अपने फादर इनलौ के घर पर जाकर उनकी गन फिर से रख कर आता है अचानक से उसके ऑफिस में पुलिस का कॉल आया था उसे बात करना जाते थे क्रिस के बास ओल्लूमन की जो भी सब जोलरी थी ये उसने सारी नदी में फेक दी पर हम देख सकते हैं कि उसकी रिंग ये शोर भरी गिरी गई क्रिस पुलिस से मिलने के लिए आया पुलिस उसे बुझते हैं तुमारे और नोला के विश में क्या रिलेशनशिप थी क्रिस कहता है वो मेरी ब्रदर इनलौ की फियान से थी हम दोनों में कुछ भी नहीं था पुलिस ने फिर नोला की डायरी निकाली उन्हें नोला और क्रिस के बारे में सब कुछ पता था क्रिस डर गया वो कहता हम दोनों में अफेर था पर आपको मैं डायरेक लिए बात नहीं बता सकता मैं मेरी वाइट से बहुत प्यार करता हूँ, वो सिर्फ एक मेरी गलती थी, पर इसका मतलब यह नहीं कि मैंने नोला का मर्डर किया है, अगर आप इसकी इन्वेस्टेशन करना चाते हो, प्लीज बहुत ही डिस्कृट कीजेगा, आपके इस डाउट की वज़े से मेरी पूरी जिन्दगी खराब हो सकती है, प्लीज इसके बारे में किसी कोई पता नहीं जलना चाहिए, क्रीज के जाने के बाद पूलीस ने इसके बारे में डिसकृस किया, एक को लगता है कि सायद क्रीज गिल्टी है, पर दूसरे को लगता है कि ड्रग्स के रिलेटर क्राइब था, रात में Chris को नोला उसके सामने दिख रही थी नोला कहती है मेरे साथ ये सब करकर तुम जी कैसे सकते हो Chris ने कहा कि अगर मैं गिल्ड के साथ जी हूँ तो जी नहीं पाऊंगा मुझे लाइफ में आगे बढ़ना पड़ेगा तब भी Chris को वो ओल लेड़ी भी उसके सामने दिखने लग गई थी वो कहती है कि मेरी क्या गल्दी थी तुमने मुझे क्यों मारा Chris कहता है मेरे गोल तक पोहुचने के लिए तुम सिर्फ एक कोलैटरल डैमेज थी उस ओल लेड़ी ने Chris से कहा कि इसमें तुम्हारा बेटा भी था तुमने अपने चाइल्ड को भी मार डाला Chris को बहुत बुरा लगता है एक डिटेक्टिव ने सारी केस को फिगर आउट कर लिया था उसे लगता है कि 100% Chris नहीं क्राइम किया है दुसरा डिटेक्टिव से कहता है कि उस ओल लेड़ी की रिंग एक ड्रग एडिक के पास हमें मिली उसे हमने अरेश्ट कर लिया है Chris ने कुछ भी नहीं किया था हमने प्रिवेसलि देखा Chris ने जब ओल लूमन की सारी जिवलेरी फेकी दुसरी रिंग शोर पर गिर कही थी यही रिंग एक ड्रग एडिक ने उठा लिये वो ही इस केस में फ्रेम हो चुका था Chris बाल बाल बच जाता है मूवी के फर्स में उसने हमसे कहा था लाइफ में चांस बहुत ही जादा इंपोर्टन्ट है अगर यह चांस नहीं होता तो आज वो बच नहीं पाता उसने जो भी किया वो बहुत ही गलत किया पर इस गिल्ड के साथ उसे पूरी लाइफ में जीना पड़ेगा इसे के साथ यह मूवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो अचा लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवीज लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बिल नुटिवेशन आइकोन दाउन में मत भुलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक ने मूवीज के साथ तब दे के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया